प्रधान मंत्री बनास काठा में बनास डेरी के नए प्लांट का उथगाटन कर रहे हैं लेकिन इस नए प्लांट की ज़रूरत क्या है और यहाँ पर जो पहले थे प्लांट है उससे इस्थानी किसानों को किस तरीके का फाइदा मिला है यही समझने के लिए यहाँ पर कुछ इस्थानी किसान है इनसे बात करते हैं कि आखिर इस इलाके में दूद का उत्पादन क्या वाकई में पहले की तुलना में बढ़ा है और इस नए नए प्लांट से क्या फाइदा मिलेगा यही कुछ किसान है क्या नाम है आपका? में तो हमारे पंदर दिन में पांच हजार आते थे अभी पचीस हजार आते हैं कितने दिनों में पंदर दिन में पंदरा दिन में पचीस हजार रुपए आते हैं और पहले सिर्फ पांच हजार आते थे पांच गुना हो गया तो उसकी वजह क्या है वजह यह देरी बनने से क्या फाइदा हो तो यह देरी यहां पर बनाज में एक देरी पहले से थी नए प्लांट का उधाटन भी हो रहा है इससे क्या फाइदा होता है इससे दूद ज्यादे आता है तो कहां आपका क्याना में बाला बाई यह बताइए आगर हम पहले की बात करें पहले आप कितना उत्पादन करते थे दूद का और जब डेरी का इसका पहला प्लांट बना था तब कि क्या फरक पड़ा हमारे पहले 25-30 लीटर रोजिंदा था अ अभी सो से 125 लीटर तक जा रहा है पांच गुना हो गया पांच गुना हो गया यह कैसे हुआ यह वो डेरी डेरी प्रसाशन सें इसका डेरी डेरी का सासन मैनेजमेंट है इसलिए उसका सही वविवाट है सही दाम मिल रहा पहले हमारे क्या दूद घर पे रखना पड़ता थ कि मैनेजमेंट नहीं था यह अब की बार देरी प्रसाशन Sesन और देरी चैरमेन का सही वचन से दुश्झा प्लांट के बनने से प्लांट के बनने से हमारा को बावभझा मिल रहा है कि कीमत मीरे है आप लोग Fall पहले की तुलना में ज्यादा मिल रही है कितने पशुव आपके पास से आप कितने हैं हमारे पास पंद्राइबिस पसुद है अब चालिस पैसा पचास पसुद है क्या नाम है मासुंग भाई यह वताईए कि क्या फाइदा मिल रहता है पंद्रा दिन में रुकड़ा रुपि पहले था तो तो क्या जो पहले प्लांट में जितना आप लोग रिप्रोडक्शन करते थे उस पाधन करते थे वो पूरा नहीं जा पाता था नए बने तो कोई फाइदा होगा इससे फाइदा यह ने यह सरकार आई लांट नई प्लांट बनने के फाइदा मिल रहा है और अलग अलग तरीके की यहां पर क्लापि लोग घ्रॉंच्राइड प्लांट नी के बाद में और अब अ čय फाइदा मिलेगा तो इजन बैंगा यहाँ फॉलिटीप हमें कर था महीने में कर एक दो दीन ठतना परता था इसलिए हम मैंझट मैंट नहीं कर सकते थे वह उस दूर्ड़ का अब ओलीडे रखना पड़ता नहीं है पर यदे हमारा दूर्द हो जाती यह इसलिए तो आपके पास कितने पशू थे आज की रेट में कितने पशू है महिने की कमाई में तो करीबन न है लुकष सबका और आपको कही वेयू वेस्ट नहीं होता है वेस्ट नहीं होता हमारे गाम में बल्क लगा हुआ है वह ठंडा ओकर यहां पर आता है पहले तो केंट थे इसमें खराब होता था अच्छा अब दूद्ध खड़ाब होने का कोई डर नहीं कोई खड़ाब होने का डर नहीं कोई पेमेंट का डर नहीं कोई मेनेजमेंट का डर नहीं सब कुछ बहुत बढ़िया तरीके से हो रहा है तो अब जो नया प्लांट लग रहा है तो उससे अब आप लोग और पशु जो के किमत बढ़ गई है यह मार्केटिंग होने से पहले जो हम पचास हजार में लाते थे न गए उसका बीस पंचुतर असी जार हो गया है तो भी मिलती ही नहीं है पिर भी आप लोग उस किमत पे भी खरीद रहे हैं हम खरीद रहे हैं विश्वा से विश्वा से मेरे को चुनो, ये इलाके में बनास काड़ा है इसमें पानी की बहुत बड़ी दिक्कत है पानी की दिक्कत है इसा सिंटाई का पानी मिल नहीं रहा है सिंचा का पानी नहीं मिल रहा है, इस हिसाब से खेती नहीं कर पा रहे ही बस एक ही अभी हमारे पास विकलब बचा है, वो पसू रखो और दूद बराओ ये मेनेजमेंट है और मोदी साहिब की देन है और संकर भाई चौदरी साहिब है कि जो उसका लीडर है इसलिए आज सब पसूपालकों को और सब घिड़ूतों को ये वरुसा है कि अभी अपने को सिंचाए का पानी नहीं लेकिन पसूपालम के मेद्यम से कुछ कर पाएंगे तो अगर हम आपके गाउं की बात करें, टोटल यहें कितने किसान है और उसमें से कितने अब दूर उत्पादन कर रहे हैं जो पहले नहीं करते थे हाँ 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 हमारे लगबग पांच अजार वस्ती है बाटिव गाउं में पांच अजार में से लगबग देखो तो एक हजार छोड़के चार हजार तो किसान है और बारा सो फूट तक हमारे वो ब्र बेल, टूब बेल बोलते हैं टूब बेल चार हजार में कितने लोग पॉर्वशु पालं नहीं कर रहे है रा हुआ है पूरे सब में motive पूरे चार चार हजार अ कर दूबकर जैरा है ये पूरी हाँ हाँ यही के विकलब है अभी जो तो हमारे पास चार पसू होंगे के दस होंगे जो इसका दूद लेके इन पैसों से हम बच्चा-बच्ची की पढ़ाई कर सकेंगे अपना जो घर का रिवाज है जो देना पड़ता है वो भी उससे पगार आता है तब ही काम च यह तो दो टक का 200 लिटर हो गया वह 200 लिटर दूद कहां जाएगा जो एचएफ गया है उसका दूद वो वह लोना करना पड़ता है इसमें दो काम आता नहीं है अंत करते हैं तो इतना उसमें कुई बतना नहीं है तो करे क्या तो यही तो प्रांट की भी जरूर थे अभी इससे भी थूड़ा बढ़ा हो तो भी ज़रूर देए इससे बढ़ा की आगर होगा तब भी दूद की खबत हो जाएगी हो जाएगी अब दिखो तो साभाई करोड के पौँचे पहुंच गए जो हमारी साइड साइब को मैं विनमति करता हूँ कि यह दानेरा साइड लगा और पंपता है इंगर को क्या करिंगा है, उसका विकल्प यह सुझाया गया है कि आप पशूपालण कीजिए, देश में दूद का उत्पादन कम होता है, जो जरूरत है मांगज जादा है, लिहादा इन किसानों से कहा गया है कि आप पशू का पालन कीजिए दूद का उत्पादन कीजिए और इन किसानों की माने तो पिछले आठ से दस सालों के दौरान ही इनकी आये चार से पांच गुना हो गई है जो दूद का उत्पादन है जितना पहले होता था उससे चार से पांच गुरा हो गया है और अभी भी स्कोप है ये तो कहा रहे हैं कि एक नया प्लांट तो बनाए जा रहा है लेकिन और प्लांट बनाए जाएं और प्लांट बनाए जाएंगे तो और दूद का उत्पादन हो एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी